हम बाहर खड़े होकर के दर्शन करते हैं, पद्मपुरान कार बताते हैं, पवित्रा रोपन के विधान में, पवित्रा जो आरोपन करते हैं ठाकुर जी के श्रीकंठ में, उनको जो फल प्राप्त होता है, वही फल दर्शन में भी है. अब जो मेरे पास समय है उसमें मैं मुझे जो मुख्य कहना था वो कहूंगा तुलसी की महीमा सुनाओंगा क्योंकि तुलसी हमारे जीवन में हमारे साथ एकदम सटी हुई है और उसके हमको रोज काम पड़ता है तो हम उसके साथ रहते हैं इसलिए तुलसी जी की कुछ बातें आपको बताऊंगा लिखा है शंकर भगवान के मुख से ये तुलसी महीमा बताई गई पदमपुराण में लिखा है कि तुलसी का महात्मय भर सुन लेने से जन्म मृत्यू के चकर से हम छूट जाते हैं जन्म से लेकर मृत्यू तरंक परियंत जितने भी पाप हुए हों किवल तुलसी महात्मय सुनने से नश्ट हो जाते हैं सुनिए लिखा है तुलसी का पत्ता, फूल, मूल, शाखा, छाल, तना और मिट्टी आदी सभी पावन है जो तुलसी काष्ट का चंदन श्री कृष्ण को अरपन करता और उनके श्री विग्रह में भक्ति पूर्वक लगाता है वो सदा श्री हरी के समीप रमन करता है यही हरी चंदन है तुलसी का काष्ट भी चंदन काष्ट की तरह घिसा जा सकता है यही सरवांगे हरीचंदनम है, इसी को हरीचंदन, तुलसी का काश्ट इसमें घिसदो हो गया हरीचंदन, या तुलसी का पत्ता उसमें घिसदिया हो गया हरीचंदन, यह ठाकुर जी को धराये जाए, जो तुलसी काश्ट की आग से, तुलसी की जो सूखी लकडियां हैं, उस उसको ऐसे ही कचड़ा समझ कर फेंक न दें, इसका भी उपयोग है। लिखा है जो तुलसी काष्ट की आग से भगवान के लिए दीप जलाए, तो कान खोल कर सुनिए, उसको दस करोड दीप दान का फल मिलता है। जो भगवान को तुलसी काष्ट का धूप देता है, वह उसके फल स्वरूप सौव यज्ञान उष्ठान और सौग दान का फल प्राप्त करता है। ये कचरा समझ कर नफ है के। आगे, जो मनुश्य अपने अंग में तुलसी की कीचड लगा कर श्री विष्णु का पूजन करता है, उसे एक ही दिन में सौव दिनों के पूजन का फल प्राप्त होता है। ये सब कुछ गीता प्रेस से प्रकाशित पद्मपुराण में आप दर्शन कर सकते हैं। लिखा है, तुलसी की जड़की मिट्टी से स्नान करने से तिर्थ स्नान का फल मिलता है। जो तुलसी की नई मंजरी से भगवान की पूजा करता है, वो जब तक सूर्य चंद्र है, तब तक पूपुन्य भोगता है। तुलसी द्वारा पूजी तो होकर भगवान श्रीहरी भयंकर उत्पातों रोगों तथा अनेक दुरनिमित्तों का भिनाश कर डालते हैं। फिर लिखा है प्रति दिन तुलसी दल्क से पूजा करेगा कोई वेक्ति भगवान की तो वह धनवान होता है। तुलसी की मूर्ती संपूर्ण सिध्धियों को प्रदान करने वाली हैं। फिर लिखा है पारवण श्राध के अउसर पर श्रावण मास में तथा संक्रांती के दिन तुलसी का पोधा लगाना ये अत्यंत पुन्यदाई है। तुलसी की जड़ में ब्रह्माजी रहते हैं, मध्यभाग में भगवान जनार्दन रहते हैं और मंजरी में रुद्रदेव का निवास है। इसलिए शायद मंजरी रुद्रदेव को चड़ती है। वहां संपूरन देवता तथा कल्यान मई भगवान श्री हरी सरवदा स्थित रहते हैं। विशेशतह अब ये थोड़ा अंजान सा लगेगा पर सुनेंगे तो बड़ा अनदा आएगा। विशेशतह श्रीव मंदिर में ये तुलसी का वरुक्ष लगाया जाए तो उसमें से जितने बीज तयार होते हैं। मंजरी और मंजरी जब सुख जाये तो उसमें से बीज तयार होते हैं। उसी को बोदें आपको कहीं उसके पौधे लेने जाने की जरूरत नहीं। अपनी ही तुलसी से बार बार आप अपना तुलसी का पौधा नया कर लेंगे। तो मंजरीयों को संबालना चाहिए। ये विदेशों में रहने वाले जब तुलसी संबालना चाहें। तो उनके लिए बहुत अच्छा ये मंजरी वाला उपाए है। तो लिखा है कि शिव मंदिर में यदि तुलसी का वरिक्ष लगाया जाए तो उसमें से जितने बीज तयार होते हैं फिर कान खोल के सुनें उतने ही युगों तक मनुष्य स्वर्ग लोक में निवास करता भगवान के समीप पृत्वी तल पर तुलसी लगाने से सदा वईकुंठ की प्राप्ती तुलसी सरवत्र पवित्र है और पुन्य तिर्थों में वो अधिक पावन मानी गई है। और फिर लिखा है कि तुलसी विरिक्ष के बगीचे का दर्शन और स्पर्ष कर लेने मातर से भी ब्रह्महत्यादी पाप नश्ट हो जाते हैं। जिनका मृत्व शरीर अब थोड़ी और ध्वदेहिक बाते भी कर लें और फिर में पूरा करूँगा। लिखा है जिनका मृत्व शरीर तुलसी काष्ट की आग से जलाया जाता है वे विश्नुलोक में जाते हैं। यह ज उसके बाद सबसे पहली जो भगवान के धाम में गई वो मेरी दादी थी और मैंने उसी इस वचन को याद करके तुलसी काष्ट कर दिया। मैंने का मृत शरीर तुलसी काष्ट की आग से जलाया जाता है वे विश्नुलोक में जाते हैं। मृत व्यक्ति यदि व्यभीचारादी किसी भी पाप से गरस्त हो तुलसी काष्ट की अगनी से देह का समस्कार होगा तो वो शुद्ध हो जाएगा। लिखा है जिसकी मृत्यू के समई श्री हरीका किर्तन, स्मरण और तुलसी की लकडी से जिस शरीर का दाह किया जाए उस कि भी तुलसी काष्ट हो तो करोडों पापों से युक्त होने पर भी मनुश्य की मुक्ति हो जाती है। तुलसी काष्ट से मिश्रित होने पर सभी काष्ट पवित्र हो जाते हैं। वैसे श्मशान में यदि कभी जाना हो तो लिखा है कि श्मशान का वो जो मृतक अगनी है चिता जब जलाई जाई तो मृतक जो अगनी है उसमें से जो धुआ उड़ता है वो धुआ यदि स्परश कर जाये तो लिखा है कि जनम भर किया हुआ पुन्य खतम हो जाता है अब यहां और कुछ लिखा है यदि तुलसी का स्परश करा दिया जाई क्या होगा लिखा है जिस अगनी शाला या श्मशान में गी के साथ तुलसी काष्ट की अगनी प्रज्वली तो होती है वहां जाने से मनुश्यों का पातक भस्म हो जाता है उसमें पुन्य भस्म हो जाने की बात है यहां पाप भस्म हो जाने की बात है तुलसी काष्ट की अग पुष्पांजली चड़ाते हैं। पितरों को तरपन करना चाहिए। वहां किया हुआ पिंडदान लिखा है, पितरों के लिए अक्षए होता है। और बसो, 260 वा अध्याई। इसमें समुद्रमंथन की कथा है। और समुद्रमंथन की कथा में नई बात लिखा है। महालक्षमी जी प्रकट हुई फिर चंद्रमा प्रकट हुए और पद्मपुरान का वचन है कि चंद्रमा प्रकट हुए जो हम सब के मामा हैं पद्मपुरान में लिखा है कि चंद्रमा हम सब के मामा है ये केवल हमारी दादियों से सुना हुआ नहीं है पुरान भी इसके साक् जो परम पवित्र है और संपूर्ण विश्व को पावन बनाने वाली है जगन माता तुलसी का प्रादुर भाव श्री हरी की पूजा के लिए ही हुआ है और सच में कभी भी श्री हरी का दर्शन करिये मंगला के बाद जब रिशिकुमार ठाकुर जी के उसाजा देते हैं पु उन्होंने कहा कि दुलसी जी क्यों इतनी जादा चड़ाई जाती हैं बोले इसलिए चड़ाई जाती हैं कि दुलसी की जो मंजरी होती है उस मंजरी में सफेद छोटे-छोटे फूल होते हैं उसमें से कोई सुगंध आती है मैंने तो कोशिश करी लेकिन मेरी इस प्राकृत नासिका को उसमें से कोई गंद नहीं में प्राप्त कर सका, उतना पता नहीं मेरा पुंड्य नहीं होगा, पर उसमें से जो सुगंद आती है, महराज जी ने कहा, श्री राजंदरदाश जी महराज ने कहा, कि वही सुगंद श्री राधा जी, श्री श्री जी के शरीर से आती ह और इसलिए ठाकुरजी को तुलसी जी ज़्यादा पसंद है. हम सब रिषी कुमारों को यहाँ पुरान प्रवचन के लिए इसलिए इसलिए आउसर के प्दाता करुणा निधन पुझे भाईश्री के चरणों में हम सब रिषी कुमारों की ओर से बार-बार दन्डवत प्रणाम करता हूं आप सबने बड़े प्रेम से सुना इसलिए हम सब रुशिकुमार आपके आभारी हैं करतक जिता पूर्वक पुना पुझे भाहिश्री के चरणों में प्रणाम पुज्य स्वामी जी श्री मादव प्रिय स्वामी जी के चरणों में प्रणाम